आज मैं आपको HCF बताऊंगी Highest Common Factor तक है? Highest common factor का मतलब होता है अगर किसी भी दो नमबर या तीन नमबर हम निकालते हैं तीन नमबर में भी जो Highest Common Factor का मतलब होता है कि तीनों नमबर में जो तीनों नमबर ऐसा नमबर हो जिससे वो divide हो जाए, वो highest number क्या है, यह हमको जानना है, ठीक है, तो इसको हम लोग लेके देखिए चलते हैं, कैसे निकालते हैं, इसको बोलते हैं, हाइस्ट common factor, तो कैसे निकालेंगे, चलिए, आगे बढ़ते हैं, दो number है, इसमें, देखते हैं हम लोग, 24 and 186, तो हम लोग क्या करेंगे, 24 से 186 को divide करेंगे, छीक है, simple divide करेंगे, 24 में कितना बार में जाएगा, तो देखिए, इसमें कितना बार में जाएगा, 24 मेरे को लग रहा है, 7 times जाएगा, 4 7 जा, 28, 28 का, 8, और 7 2 जा, 14 और 2, 16, ठीक है, तो ये 7 times में जाएगा, 168, मैनिस करेंगे, जैसे simple divide करते हैं, 16 से 8 गया, 8, फिर ये बचा 7, 7 में 6 गया, 18, इस नंबर से, इसको divide करेंगे, 24 को यहाँ ले आएगे, ये देखिए, ये जो इस नंबर से divide कर रहे थे, अब इसको यहाँ लाएगे, इस नंबर को divide करेंगे, 18 बचा, 18, 14 में से 8 गया, 6, तिक, अब आपके पास क्या बचा, 6 बचा, नीचे, अब इस नंबर से, जो यहाँ आया, उसको फिर हमने उतारेंगे, यहाँ, इसको divide करेंगे, 6 से 18 को define करेंगे, 6 तरीजा, हमारे पास कोई नंबर नहीं बचा, यह पुरा कड़ गया, यहाँ तक बचते चला आ रहा था, यह पुरा कड़ गया, तो आपका जो HCF जो हुआ, यह common factor, highest common factor क्या हुआ, 6, ठीक है, इसका highest common factor होगे, 6, ठीक है, student आपने HCF निकालना सीखा आज, अगर मेरा वीडियो समझ में आया होगा, तिसे लाइक जरूर करेंगे, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे,